Hello friends, welcome to my channel Koyal's Kitchen. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ hilsa fish curry और hilsa fish को मछलियों के राजा भी कहा जाता है। तो इस वेदर में ये एक बहुत ही डिमांडिंग फ़िश रेसिपी है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अगर पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक शेयर एंड कमेंट्स ज़रूर करें। तो चलिए अभी देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने three pieces of hilsa fish ले लिया है और इसे अभी मैं मैरिनेट करने वाली हूँ with some salt and some turmeric powder. तो ये मैरिनेट करके बिल्कुल रेडी है। तो इसे हम अभी थोड़ी देर के लिए एक साइड में रख देंगे और जो दूसरे सारे प्रिपरेशन है हम वो कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल्स ले लिए हैं और उसे मैंने कट कर लिया है। पोटैटो, ब्रिंजल और यह है पम्पकिन स्टेम और उसके साथ कुछ लीफ और साइड में मैंने कुछ ग्रीन चिलीज़ भी रखे हुए हैं। तो अभी हम एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और सारे जो वेजिटेबल्स हैं उसे हम एक एक करके फ्राई कर लेंगे। तो उसके लिए हमें इस करी को बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे mustard oil. तो अभी तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और अभी इसमें ऐड कर देंगे पोटैटो। तो सबसे पहले हम पोटैटोज़ को फ्राई कर लेंगे। अभी इसमें हम ऐड करेंगे पिंच ऑफ टर्मरिक पाउडर और अच्छे से पोटैटो को फ्राई कर लेंगे। तो देखिए पोटैटो फ्राई होके बिल्कुल रेडी है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अभी हम ब्रिंजल्स को फ्राई कर लेंगे। अभी हम ब्रिंजल्स को भी ऐड कर लेंगे। फिर इसे भी एक से दो मिनट के लिए हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ब्रिंजल्स में थोड़ा सा ऐड करेंगे नमक और हल्दी और इसे भी अच्छे से हम सौटे कर लेंगे। तो ये ब्रिंजल्स भी फ्राई होके बिल्कुल रेडी है। इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
तो उसी पैन में अभी हम थोड़ा सा और ऑयल ऐड कर देंगे और जो पम्पकिन लीफ और स्टेम है उसे भी हम ऐड करेंगे और उसके साथ थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और इसे भी थोड़े टाइम के लिए फ्राई कर लेंगे, लगभग एक मिनट के लिए। तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अभी हम उसी कढ़ाई में वन टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे और उसे गर्म होने देंगे। उसमें हम ऐड करेंगे वन टीस्पून कलौंजी, एक ग्रीन चिली को हम स्लिट करके ऐड कर देंगे, उससे अरोमा बहुत ही अच्छा आएगा। और अभी हाफ कप वो ल्यूक वार्म वाटर ऐड करेंगे, इसे उबालने देंगे। तो अभी एक एक करके सारे स्पाइसेस ऐड कर देंगे। सबसे पहले एक टीस्पून टर्मरिक पाउडर, एक teaspoon cumin powder, salt to taste. इसमें तीन ग्रीन चिली को स्लिट करके हम ऐड कर देंगे। अभी मसाले को एक साथ अच्छे से कुक होने देंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो से मीडियम फ्लेम में ही रखना है। तो ये देखिए, ये लगभग मसाला पक चुका। रॉ फिशेस को अभी हम ऐड कर देंगे। थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से कुक होने देंगे। फ़िश को थोड़ा सा बोथ साइड से उलट पलट करेंगे और कुक होने देंगे। ये जो hilsa fish है, इसे रॉ फिश को कुक करके खाने में ही बहुत ज़्यादा मज़ा है। अगर इसे हम फ्राई करके कुक करते ना तो ये बिल्कुल रबर जैसा बन जाता। अभी हम सबसे पहले ऐड कर देंगे जो पम्पकिन लीफ और उसके साथ जो स्टेम है उसे हम सबसे पहले ऐड करेंगे। तो उसे थोड़ा सा एक मिनट तक कुक करेंगे। उसके बाद हम ब्रिंजल और जो पोटैटोज़ हैं उसे भी हम ऐड करेंगे। उसे थोड़े टाइम के लिए कुक करेंगे और उसके बाद उसमें पानी ऐड कर देंगे करी के लिए। फ़िश का जो करी होगा वो थोड़ा सा पतला होगा, ज़्यादा ज़्यादा ग्रेवी टाइप नहीं होगा, ये थोड़ा सा पतला झोल जैसा ही रहेगा। तो इसे तो फ़िश करी को अभी उबलने देंगे मीडियम टू हाई फ्लेम तक। तो ये देखिए, ये उबलने भी लगा है। इसे बिल्कुल ऐसे ही हमें तीन से चार मिनट तक उबलते रहना है।
तो hilsa fish curry बनके बिल्कुल रेडी है। इसमें लास्ट में हम थोड़ा सा mustard oil ऐड करेंगे और गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे सर्व कर देंगे।